SEO यानी कि search engine optimization. देखिए search engine क्या होता है आपको पता होगा। search engine यानी कि वो सॉफ्टवेयर जिसके जरिए आप जो है इंटरनेट पे जो डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स होती हैं आप उनको एक्सेस कर सकते हो। जैसे कि गूगल, गूगल क्रोम जो है वो क्या है, search engine हो गया, गूगल हो गया। इसी तरह से मोजिला फायरफॉक्स, ये भी क्या हो गया, एक तरीके का search engine हो गया, जिसका यूज़ करके आप जो है, अ, इंटरनेट का जो इंटरनेट पे वेबसाइट्स होती हैं या फिर इंटरनेट पे जो भी कंटेंट अवेलेबल होता है आप उसको एक्सेस कर सकते हो। तो जब आप search engine ओपन करते हो, सपोज करिए आपने गूगल ओपन किया, तो गूगल पे आपने सपोज करिए डाला buy a J B L Bluetooth speaker. आपने क्या किया कि buy a J B L Bluetooth speaker आपने गूगल पे सर्च किया। तो अब ये जो गूगल है ना, आपको बहुत सारे जो है यहाँ पे नीचे आपको डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट के लिंक्स जो है आपको प्रोवाइड कर देता है। क्लियर, ये क्या किया इसने आपको डिफरेंट डिफरेंट लिंक्स जो है आपको प्रोवाइड कर दिया। तो ये अभी तक क्या है, search engine है। अब देखिए search engine optimization का काम यहीं पे आता है। होता क्या है कि जब आप गूगल पे कोई भी चीज़ सर्च करते हो तो वहाँ पे आपको टॉप पे पहले कोई वेबसाइट दिखाएगा, नीचे कोई और वेबसाइट दिखाएगा, नीचे और कोई वेबसाइट दिखाएगा, और सबसे नीचे फिर आपको दिखाई देगा 1 2 3 4 5 6, यानी कि और भी पेजेस हैं। तो गूगल जो है आपको बहुत सारे पेजेस प्रोवाइड करता है। लेकिन search engine optimization में कहने का मतलब ये है कि जब भी आप कोई चीज़ सर्च करते हो तो आपकी वेबसाइट सबसे ऊपर दिखाई दे, क्योंकि लोग होता है नॉर्मली कि जो ऊपर दिखता है, जो सबसे पहले दिख गया उसी पर क्लिक करते हैं और उसी वेबसाइट पर चले जाते हैं। क्लियर। तो search engine optimization का मोटिव यही होता है कि आपकी वेबसाइट टॉप पे दिखाई दे, जिससे कि लोग आपको, लोग आपको पहले देखें और फिर आपकी वेबसाइट को जो है पहले क्लिक करें। तो that is search engine optimization. क्या हुआ मतलब यहाँ पे इसका कि it refers to technique that helps your website rank higher in search engine result page. तो ये जो आपने अभी पेज देखा पीछे, ये जो आपने पेज देखा ये क्या है, search engine रिजल्ट पेज है। और इस पेज में आपकी वेबसाइट सबसे पहले दिखाई गई, सबसे ऊपर दिखाई दे, सबसे नंबर वन पे आ जाए, तो उसी को हम क्या कहते हैं, search engine optimization कहते हैं। तो ये टेक्निक जिसके जरिए आप जो है search engine रिजल्ट में आपका जो वीडियो है या फिर आपका जो पेज है, आपका वेबसाइट का लिंक है, वो सबसे ऊपर दिखाई दे, तो that is search engine optimization. जैसे यूट्यूब है, तो यूट्यूब पे अगर आप DWIVEDI GUIDANCE सर्च करते हैं तो सबसे पहले आपको DWIVEDI GUIDANCE का जो है वहाँ पे चैनल का लिंक आ जाएगा, उसके बाद फिर उसके डिफरेंट डिफरेंट वीडियोज आपको शो होने लगते हैं। तो that is search engine optimization कि आपका पेज, आपका वीडियो, आपका चैनल सबसे पहले दिखाई दे। क्लियर। तो इसके बहुत सारे टेक्निक्स होते हैं। तो SEO क्या हो गया, the process of planning, optimizing and organizing your website to help it rank better in search result. यानी कि आपको अपने वेबसाइट को इस तरीके से जो है प्लान करना, ऑप्टिमाइज करना, ऑर्गेनाइज करना है कि जिससे कि search engine रिजल्ट में आपका वेबसाइट सबसे ऊपर दिखाई दे, सबसे पहले दिखाई दे। तो it is the process use to optimize the website technical configuration, content relevance and link popularity, so it pages can become easily findable, more relevant and popular towards user search queries and as a consequences search engine rank them better. तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे जो आप वेबसाइट की टेक्निकल कॉन्फ़िगरेशन है, जो लिंक्स हैं, जो कीवर्ड्स हैं, जो हेडिंग्स हैं, जो डिस्प्ले एड्स हैं, इन सबको आप इस तरीके से ऑर्गेनाइज करते हो, इस तरीके से कंटेंट प्लानिंग करते हो कि जो आपकी वेबसाइट है वो इजीली जो है फाइंड हो सकती है, इजीली जो है गूगल उसको सर्च कर सकता है और उसके बाद फिर जब भी कोई सर्च करेगा तो वो जो है आपकी वेबसाइट को शो कर देगा सबसे पहले। तो that is search engine optimization. अब आप इस फिगर से समझिए कि SEO काम कैसे करता है, search engine optimization कैसे काम करता है। तो सपोज करिए कि आपने क्या किया, एक वेबसाइट बनाया और आपने उस पर कंटेंट जो है पब्लिश कर दिया, you publish content on your site, clear. तो अब जो गूगल बोट्स होते हैं वो जो है उनको हम स्पाइडर भी कहते हैं, वो क्रॉल करते हैं और आपके साइट और पेजेस को रिव्यू करते हैं, clear. Crawl your site and review pages, जो डिफरेंट पेजेस होते हैं उनको रिव्यू करते हैं और फिर जो है उनकी एक इंडेक्शन जो है वो अपने यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। गूगल इंडेक्सेस योर पेज, तो गूगल अपने इंडेक्स में जो है आपके पेज को भी क्या करता है, एनलिस्ट कर लेता है। और जब भी कोई यूज़र गूगल के ज़रिए आपके पेज, आप जो है आपके पेज से रिलेवेंट कंटेंट को सर्च करता है तो वहाँ पे क्या होगा कि गूगल अगर आपके पेज को, अ, फाइंड पाएगा, रेलेवेंट पाएगा कि जो यूज़र ने सर्च किया है उसके अकॉर्डिंग आपका पेज है, तो आपके पेज को पहले शो कर देता है। तो यही चीज़ क्या कहलाती है, SEO works. यानी कि यहाँ पे क्या होता है कि आपको ऐसे कंटेंट, ऐसे हेडलाइंस, ऐसे हेडिंग्स, ऐसे, अ, कीवर्ड्स का यूज़ करना चाहिए जिससे कि गूगल आपको आसानी से सर्च कर सके और जब भी कोई उस टॉपिक से रिलेटेड कोई कुछ सर्च करे तो आप गूगल जो है आपके पेज को पहले शो कर सके। If your page successfully answers a user question, your page can appear on the search engine result page for their query. YouTube पे आप सर्च करते हो तो यूट्यूब पे आपने सर्च किया digital marketing and e commerce, तो वहाँ पे जैसे आप सर्च करोगे तो उससे रिलेटेड जिन्होंने भी वीडियोस बनाए होंगे और यूट्यूब पे अपलोड किए होंगे वो वीडियोस आपके सामने आ जाते हैं। अब उस पर भी पहले किसी और का आएगा, उसके बाद किसी और का, अ, वीडियो आएगा, उसके नीचे और किसी का वीडियो आएगा। तो वो डिपेंड करता है कि कितने व्यूज़ हैं, कितने लाइक्स हैं, या फिर जो है कितना चैनल पे सब्सक्राइबर है, उस पर डिपेंड करता है। तो बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, एक फैक्टर नहीं है, तो बहुत सारे फैक्टर्स पे जो है वो डिपेंड करता है कि कौन सा पेज पहले आएगा, कौन सा पेज बाद में आएगा। लेकिन यहाँ पे आपको जो वेबसाइट ऑनर्स होते हैं उनका मेन मोटिव यही होता है कि वो इस तरीके का कीवर्ड्स यूज़ करें, इस तरीके से लिंक्स का यूज़ करें, इस तरीके से कंटेंट को प्लान करें जिससे कि उनकी सर्चेबिलिटी जो है वो बढ़े, यानी कि गूगल, गूगल उनको आसानी से सर्च कर सके और जब भी कोई उससे रिलेटेड गूगल पे कोई सर्च करेगा तो गूगल आपकी वेबसाइट को शो कर सके। तो that is SEO work, clear. तो यहाँ पे जो SEO strategies की बात करें तो यहाँ पे दो तरीके से जो है आप अपने search engine optimization कर सकते हैं। एक है on page SEO और दूसरा है off page SEO। तो on page SEO कहने का मतलब सिंपल सा है कि यहाँ पे जो ऑप्टिमाइजेशन होता है वो आपके वेबसाइट पे होता है। Involves optimization you do on your site. आप अपने ही साइट पे जो भी ऑप्टिमाइजेशन यानी कि जो भी चेंजेस करते हो अपने रिसोर्सेज, कंटेंट में, कीवर्ड्स में, हेडिंग्स में, उसी को हम क्या कहते हैं, on page SEO। अपने पेज पे, अपने ही वेबसाइट पे आप चेंजेस करिए। Change are made to element that appear on the different pages of your website. आप अपने वेबसाइट पे जो भी डिफरेंट पेजेस हैं उनमें जो है चेंज करते हो, उसके एलिमेंट्स में चेंज करते हो, तो that is on page SEO। जैसे आपने टाइटल टैग्स को चेंज किया, आपने मेटा डिस्क्रिप्शन, मेटा डिस्क्रिप्शन को हम शॉर्ट ब्लर्ब कहते हैं, यानी कि आप देखते हो कि जब भी गूगल पे सर्च करते हो तो हेडलाइन आती है, हेडलाइन के नीचे ही छोटा सा डिस्क्रिप्शन भी आ जाता है, तो उसको हम मेटा डिस्क्रिप्शन कहते हैं। क्लियर? तो उसको जो है आप इफेक्टिव बनाइए, उसमें जो कीवर्ड्स आप यूज़ कर रहे हो उसको अच्छे से यूज़ करिए। ऐड विजुअल्स जो है यानी वीडियो, पिक्चर्स, इन सबका भी यूज़ करिए, क्योंकि ये जो है जब आप ऐड का यूज़ करते हो, वीडियो पिक्चर का यूज़ करते हो, तो वो जो है कस्टमर्स को, जो व्यूवर्स होते हैं उनको अच्छे से समझ में आता है। कीवर्ड प्लेसमेंट यानी कि कीवर्ड कहाँ पर रखना है, कौन सा कीवर्ड यूज़ करना है, इंडेक्सिंग कैसे करनी है, कंटेंट कौन सा यूज़ करना है। आप कुछ भी बनाए चले जा रहे हो, कुछ भी लिखे चले जा रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, रेलेवेंट कंटेंट होना चाहिए जो भी आपके व्यूवर्स हैं उनके लिए। डिस्प्ले ऐड का यूज़ करिए, जो आप देखते हो कि वेबसाइट चला, वेबसाइट ओपन करते हो तो वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट एड्स आते हैं, उसका यूज़ करिए। इंटरनल लिंक्स, आप देखते होंगे कि एक पेज कस्टमर पढ़ रहा है, एक पेज व्यूअर देख रहा है, उसी में बहुत सारे आप लिंक्स भी पा जाएंगे कि वहीं पर लिंक पे क्लिक किया दूसरे पेज पे जा गया आसानी से, यानी कि उसको गूगल पे जाके सर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपके ही पेज में आप लिंक प्रोवाइड कर देते हो, उस लिंक पे क्लिक करके वो दूसरे पेज पे जा सकता है आसानी से। तो that is internal link. तो इस तरीके से जो है आप अपने वेबसाइट को, अपने पेज को आप जो है ऑप्टिमाइज कर सकते हो। इसको कहते हैं on page SEO, यानी कि जब आप अपने ही पेज पे जो है डिफरेंट डिफरेंट चेंजेस लाते हो, एलिमेंट्स में, टैग में, हेडिंग्स में, डिस्क्रिप्शन में, वीडियो पिक्चर्स ऐड करते हो, इंडेक्सिंग करते हो, कंटेंट को प्लान करते हो, तो वही चीज़ हम क्या कहते हैं on page SEO, यानी कि on page search engine optimization. वहीं पे जो दूसरा मेथड है that is off page SEO, यानी कि यहाँ पे क्या है कि आप जो है अपने वेबसाइट पे या फिर अपने पेज पे चेंजेस नहीं करते हो, बल्कि वेबसाइट के बाहर जाके कुछ चेंजेस करते हो, जिससे कि आपके search engine में आपकी सर्चेबिलिटी बढ़ती है। जैसे आप क्या किया, आपने बैक लिंक्स प्रोवाइड किया। बैक लिंक्स यानी कि आप जो है अपने लिंक शेयर करते हो डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे, जहाँ से लोग क्लिक करके आसानी से आपके पेज पे आ सकते हैं। आप जो है डिफरेंट जगह पे कमेंट करते हो, क्या तो कमेंट करने से लोगों को पता चलता है कि अच्छा ये भी हैं, और फिर लोग आपको सर्च करके चेक करते हैं, आपके पेज पे जाते हैं। सोशल नेटवर्किंग मीडिया, व्हाट्सएप हो गया, फेसबुक हो गया, टेलीग्राम हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, ट्विटर हो गया, आप इन जगह, इस सब जगह पे जो है आप क्या करते हो, अपना जो है पेज बनाते हो, अपनी आईडी बनाते हो, और उसके यहाँ पे भी, वहाँ पे भी जो है आप अपनी प्रेजेंस को दिखाते हो, तो वहाँ से भी लोग आपको आसानी से सर्च करके आपके पेज पे आ सकते हैं। ईमेल मार्केटिंग हो गया। ईमेल मार्केटिंग क्या है, ये भी off page SEO. यहाँ पे क्या होता है कि आप देखते होंगे अगर आपने अपनी ईमेल आईडी बनाई है जीमेल पे, तो बहुत सारे आपको जो है प्रमोशनल ईमेल आते हैं, तो वहाँ पे आपको जो है ईमेल आता है, उसमें प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन होगी, उसमें जो है ऑफर्स की डिस्क्रिप्शन होगी, उसमें आपको लिंक भी दिया रहेगा और आप आसानी से लिंक क्लियर, क्लिक करके लिंक पे आप पेज पे जा सकते हो। तो that is called email marketing. Email के जरिए जो है आप प्रमोशन कर रहे हो, तो ये भी क्या है, off page SEO है, यानी कि यहाँ पे आप अपने वेबसाइट में चेंजेस नहीं करो, यहाँ पे क्या करो, अपने लिंक शेयर कर करके जो है अपने वेबसाइट पे कस्टमर्स को, व्यूअर्स को लेके आ रहे हो, तो that is off page SEO. वहीं पे तीसरा है technical SEO.
Technical SEO term से ही क्लियर है कि यहाँ पे टेक्निकल यानी कि जो वेबसाइट की जो बैकग्राउंड की चीज़ें होती हैं उसको आप चेंज कर रहे हो। बैकग्राउंड यानी कि जो आपको दिखती नहीं है बल्कि उसको कैसे क्रिएट किया गया वेबसाइट को उस पर, जैसे कि आपकी वेबसाइट की स्पीड तेज़ होनी चाहिए, आप जो है आपकी वेबसाइट मोबाइल फ्रेंडली होना चाहिए, यानी कि आप लैपटॉप पे चला रहे हो तो सही से चल रहा है, लेकिन जैसे उसी वेबसाइट को उसी पेज को आप मोबाइल पे चलाते हो तो उसमें कंटेंट इधर उधर हो जाता है, वो सही से जो है दिख नहीं रहा है, यूज़र फ्रेंडली नहीं है। तो technical SEO involve element on the back end of your site that impact how user experience the front end of your website. तो बैक एंड में ही आपने क्या क्या चीज़ें की है उसी के बेसिस पे जो फ्रंट एंड होता है वो डिपेंड करता है। तो अगर आपने बैक एंड में सही से सारी चीज़ों को रखा हुआ है, साइट की स्पीड अच्छी है, मोबाइल फ्रेंडली बनाया हुआ है, तो आसानी से जो है यूज़र मोबाइल में उसको यूज़ कर सकता है, एक्सेस कर सकता है। तो that is technical SEO. तो यहाँ पे आपने जो इस वीडियो में आपने टॉपिक्स देखे वो search engine optimization क्या होता है और उसको कैसे ऑप्टिमाइज़ किया जा सकता है अपने ऑन पेज पे, ऑफ पेज पे या फिर टेक्निकल में चेंज करके। तो search engine optimization कुछ नहीं, बस इतना सा है कि किस तरीके से जो आपका पेज है, किस तरीके से जो आपका वेबसाइट है वो search engine रिजल्ट में जो गूगल या फिर मोजिला फायरफॉक्स सर्च करता है उसमें जो है आप जो है आसानी से पहले पेज पे ही और ऊपर आपका वेबसाइट का लिंक वहाँ पे शो होने लगे search engine में। तो उसके लिए जो भी आप चेंजेस करते हो एलिमेंट्स में उसी को हम search engine optimization कहते हैं। Wish you all the best, keep watching.